बीज को इंग्लिस में सेड बोलते हैं सेड मिन्स बेज हल को इंग्लिस में पिलाव बोलते हैं पिलाव मिन्स हल कुलहाली को इंग्लिस में एक्स बोलते हैं X means कुलहारी dharati ko English में sickle बोलते हैं sickle means dharati khad को English में fertiliser बोलते हैं fertilizer means khad चारा को इंग्लिस में फोर्डर या फिर साइलेज बोलते हैं फोर्डर या फिर साइलेज means चारा किसान को इंग्लिस में फार्मर बोलते हैं फार्मर means किसान घास को इंग्लिस में गर्वास बोलते हैं गर्वास means घास सोखी घास को इंग्लिस में हे बोलते हैं हे मिन्स सोखी घास हत्थोड़ा को इंग्लिस में हेमर बोलते हैं हेमर मिन्स हत्थोड़ा हसिया को इंग्लिस में ग्रास होक बोलते हैं ग्रास होक मिन्स हसिया फावडा को English में आट्रवार खास काटने का आला को English में साइद साइद मेंस खास काटने का आला खरपी को English में ट्यावल बोलते हैं ट्यावल मेंस खरपी खेत को इंग्लिस में फार्म बोलते हैं फार्म मेंस खेत खेती करना को इंग्लिस में फार्मिंग बोलते हैं फार्मिंग मेंस खेती करना बगीचा को इंग्लिस में ओर्चर्ड बोलते हैं ओर्चर्ड मेंस बगीचा कीट नासक को इंग्लिज में पेस्टी साइड बोलते हैं कुदाल को इंग्लिज में हो बोलते हैं हो means कुदाल गाठ बादने वाला यंत्र को इंग्लिज में बेलर बोलते हैं बेलर मेंस गाठ बादने वाला यंत्र बिजुका बिजुका वो होता है जो पक्चो को ड्राने का पुतला होता है उसको हम बोलते हैं बिजुका इसको हम इंग्लिस में बोलेंगे स्केयर क्रो इसकेयर क्रो मेंस बिजुका मतलब पक्चो को ड्राने का पुतला भूसे की गठरी को इंग्लिस में हम इस्टा बेल बोलते हैं मिट्टी को हम इंग्लिस में सोईल बोलते हैं सोईल मिन्स मिट्टी बंजा को इंग्लिस में हम बेरेन बोलते हैं बेरेन मिन्स बंजा खलिहान को इंगलिस में हम बोलते हैं बान बान मेंस खलिहान गोबर को हम इंगलिस में डंग बोलते हैं डंग मेंस गोबर गोबर का धेर को हम इंगलिस में डंग हिल बोलते हैं डंग हिल मेंस गोबर का धेर उपला या फिर कंडा को हम इंगलिस में डंग केक बोलते हैं डंग केक मिन्स उपला या फिर कंडा छोटा पोधा को हम इंगलिस में सेपलिंग बोलते हैं सेपलिंग मिन्स छोटा पोधा सूखी घास का ढेर इसको हम इंग्लिस में है इस्टेक या फिर है विक बोलते हैं है इस्टेक या फिर है विक सूखी घास की गठरी इसको इंग्लिस में हम बेल आफ है बोलते हैं बेल आफ है बाड को इंग्लिस में हम फैंस बोलते हैं फैंस मीन्स बाड गठरी भादो तोलक को हम इंग्लिस में बेल लिफ्टा बोलते हैं बेल लिफ्टा मिन्स गठरी भादो तोलक हल रवेखा को हम इंग्लिस में फरो बोलते हैं फरो मिन्स हल रवेखा कोड सीचाई को हम इंग्लिस में फरो इरीगेशन बोलते हैं फ़रो इरिगेसन मीन्स कोल सिचाई काटिदा ता को हम इंग्लिस में बार्ब्ड वायर बोलते हैं बार्ब्ड वायर अनाज साफ कन्ने की मसीन को हम इंग्लिस में ग्रिवेन क्रीनर बोलते हैं ग्रिवेन क्रीनर मीन्स अनाज साफ कन्ने की मसीन हेंगा को हम इंग्लिस में हेरो बोलते हैं हेरो मिन्स हेंगा बेलचा को हम इंग्लिस में सवल बोलते हैं सवल मिन्स बेलचा फसल को हम इंग्लिस में क्रॉप बोलते हैं क्रॉप मिन्स फसल फसल काटना को हम इंग्लिस में हाव वेस्ट बोलते हैं हाव वेस्ट मिन्स फसल काटना फसल काटने की मसीन को हम इंग्लिस में हाव वेस्टा बोलते हैं हाव वेस्टा मिन्स फसल काटने की मसीन सिचाई को हम इंग्लिस में इरिगेट बोलते हैं Irrigate means सिचाई Bill गाड़ी को हम English में Block Cart बोलते हैं Block Cart means Bill गाड़ी Tractor को हम English में Tractor ही बोलते हैं Tractor means Tractor Khodak Machine को हम English में Beko बोलते हैं Beko means Khodak Machine Jotna को हम English में Barn बोलते हैं Barn means Jotna Pani की होद या फिक कुंडा को हम English में Clevis बोलते हैं Clevis means Pani की होद या फिक कुंडा Panja को हम English में Wake बोलते हैं Wack means Punjab Anachunna को हम English में Vinover बोलते हैं Vinover means Anachunna Gahane की Machine को हम English में Tracer बोलते हैं Tracer means Gahane की Machine Balay-Batonne की Machine को हम English में Gleaner बोलते हैं Gleaner means Balay-Batonne की Machine Topkin Sichai को हम English में Drip Irrigation बोलते हैं Drip Irrigation means Topkin Sichai Bonay की Machine को हम English में Planta बोलते हैं Planta means Bonay की Machine Pani चरकने की Nali को हम English में House बोलते हैं House means Pani चरकने की Nali Beach Bona को हम English में So बोलते हैं So means Beach Bona Mere बनाने की Machine को हम English में Vigar बोलते हैं Vigar means Mere बनाने की Machine Ghas Kaatna को हम English में Mo बोलते हैं Mo means Ghas Kaatna Charkana को हम English में Spray बोलते हैं Spray means Charkana Kua को हम English में Well बोलते हैं Well means Kua Heart Pump या फिर Heart Null इसको हम English में Hand Pump बोलते हैं Hand Pump means Heart Pump या फिर Heart Null Pavan चक्की को हम English में Windmill बोलते हैं Windmill means Pavan चक्की Bharat तोलन यंत को हम English में Crane बोलते हैं Bhang, Ganja या फिर जंगली घास को हम English में Wind या फिर Canabis बोलते हैं Wind या फिर Canabis Up जाओ को हम English में Fertile बोलते हैं Fertile means Up जाओ Cast को हम English में Cultivator बोलते हैं Cultivator means Cast Khaar चर्काव यंत को हम English में Manual Spreader बोलते हैं Manual Spreader means Khaar चर्काव यंत Fuhari को हम English में Spairs बोलते हैं Spairs means Fuhari Ghas काटने की मसीन को हम English में Mores या फिर Ghas Cutter बोलते हैं Mores या फिर Ghas Cutter Boy Machine को हम English में Broadcast Cedar बोलते हैं Broadcast Cedar means Boy Machine Pani का Tank को हम English में Water Tank बोलते हैं Water Tank means Pani का Tank Sichai Pipeline को हम English में Irrigation Pipeline बोलते हैं Irrigation Pipeline means Sichai Pipeline आगे से Load करने की मसीन को हम English में Fent and Loader बोलते हैं Fent and Loader और आज का कुछे आप लोगों को बताना है मिट्टी और खात को हम English में क्या बोलते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लैक जोड़ कीजेगा क्योंकि आप लोगों के लाइक काने ते ही में निव वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट होता हूँ Thank you for watching